कुछ लोग जब शैतानी और शरीदिक गाड़ी में होते हैं, हर टाइम उनको फ्रस्टेशन मिलती हैं, उनके बच्चे उनके काबू में नहीं है, सेहत उनके काबू में नहीं है, लाइफ उनके काबू में नहीं है, कुछ भी अच्छा नहीं है, हाँ पैसा आ रहा है कहीं से, ठीक है लेकिन चार चीजे बिगडी हुई क्योंकि परमेश्वर की blessing उनके life पे नहीं है अगर परमेश्वर की blessing साहिए आपको परमेश्वर वाली गाड़ी के उपर चलना पड़ेगा और रास्ते में समय समय के उपर परमेश्वर व्यक्तियों को भेजेगा आपके पास आपके जरूरतों को बुरा करने के लिए समय समय के उपर राइट स्टेशन आएंगे जहां से राइट लोग आपकी life में चड़ेंगे और अगर परमेश्वर लगता है आपसे बात नहीं करता फिर भी आप उस गाड़ी में होंगे जो राइट टाइम के उपर आपको राइट जगा के उपर लेके जाएगा आपको घबराने की जूरत नहीं होगी कि परमेश्वर ने मुझसे बात नहीं की या मुझे लग नहीं रहा कि परमेश्वर मुझसे बात कर रहा है मैं रोज प्रार्तना में बैठा हूँ आपके परचार के बाद मैं रोज चार घंडे तीन घंडे प्रार्तना कर रहा हूँ लेकर मुझसे कोई बात नहीं हो रही अगर आप तौबा में हैं और आपने इस लेवल से इस तरह से प्रार्तना करने शुरू कर दी अगर वो बात ना भी करे सब कुछ राइट पोजिशन पर आ जाएगा कुछ ही महीनों के अंदर everything हर एक चीज आपको ना भी बता हो आपको राइट चीज मिलेगी right व्यक्ती मिलेंगे रोंग व्यक्ती आपकी लाइट से जाएगे हर एक चीज राइट टाइम के उपर पर्मिश्र आपको देगा अगर आब इस तरह से चलेंगे तो परखा हुआ विश्वास और प्रार्तन में गतल लगे रहो आमें प्रेयर, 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 नाइट प्रेयर, मौर्निंग प्रेयर तो कि प्रेयर्स आपको आगे लेके जाने वाली आप जाहे धर्मी भी हो, पवितरताई में भी हो without prayer आप late होंगे अपनी destiny में और कई बार जो blessing ज़्यादा late हो जाएं वो एक तरह की ना के बराबर हैं और इस तरह से आप देखेंगे कि right time के उपर God's planning के उपर आप रहेंगे और हर एक चीज फिट होती जाएगे पजल सॉल्व करना होता है फोटो में इधर उधर सब तुकड़े देते हैं और फोटो लगाओ बराबर वो फोटो बराबर लगती जाएगे अपने आप सिर्फ आपका खुदावन में रहने के कारण विश्वास में परखे जाने के बाद स्थेर रहने के कारण और राइट प्रेयर लाइफ होने के कारण आपके पजल सॉल्व होते जाएंगे और आपका विश्वास बढ़ता जाएगा कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा आपका मालूम होगा कितना भी बड़ा पजल क्यों ना हो मुझे बस बने रहना और आडे रहना और खड़े रहना और प्रेयर करनी है ये सॉल्व होता जाएगा और आपको आदत पढ़ जाएगी सॉल्व होता देखने की हर एक मुसीबत को क्योंकि आपने बहुत से पजल सॉल्व होते अपनी लाइफ में देखे होंगे और आप बार बार देखेंगे कि जब भी आप किसी पजल में पढ़े हो किसी मुश्किल में पढ़े हो परमेश्वर ने उसे सॉल्व किया अपने टाइम में सिर्व आपके खड़े रहने के कारण और प्रेयर लाइफ होने के कारण हालेलुया याद रखो अपने आप कुछ नहीं होगा पड़ी तरह के लोग चर्ज में बेढ़े हैं जोने अब तक बप्तिस्वा ने लिया देखना चाते परमेश्वर क्या कर सकता है उसकी लाइफ में क्या किया अब मेरे लाइफ में क्या कर सकता है ऐसे लोग भी है लेकिन परमेश्वर कता धन्य हैं वो जिन्होंने बिना देखे विश्वास किया अब इस्राइलियों के साथ एक राजा युद्ध कर रहा है और वो राजा युद्ध कर रहा है और देख रहा है कि मेरी सैना हार रही है और वो राजा जिसने जिसके बड़े बेटे ने उसके बाद राजा बनना था बाइबल कहती है कि उसको बलिदान कर दिया और जैसे ही उसको बलिदान किया इस्राइली हारने लगे ये बड़ा अजीब चप्टर था कि एक शेतानी व्यक्ति शेतान को अपने बेटे की बली देता है क्योंकि यहावा परमेशुर किसी बंदे की बली नहीं लेता और ऐसा कैसे कि इस्राइली की सेना हारने लग जाए एक शेतानी बंदे की अपने बेटे की शेतान को बली देने से क्योंकि प्राब्लम ये थी परमेशुर गुसा हो रहा था इस्राइल के उपर कि एक अविश्वासी बोने की सामर्थ को जानते हैं एक अविश्वासी जानते हैं अगर मैं बोऊंगा तो मैं काटूंगा इस्राइली ये देखते हुए भी कि उसने अपना बेटा कुर्बान किया उन्होंने परमेश्वर के आगे किसी भी चीज़ की कुर्बानी नहीं की और इस वज़ा से परमेश्वर नराज हुआ और इस्राइली बाइवल कहती है हारने लगे प्रॉब्लम ये है क्रिश्चन लोगों को लगता है कि बिना करम किये वो अपनी लाइफ में ब्लेस हो जाएंगा या सिरुक प्रेयर करके ब्लेस हो जाएंगा जोगी फेत में खड़े रहना प्रेयर करना और सेक्रिफिशल गिविंग बोना अगर ये चीज़ें आपके लाइफ में हो आप एक स्ट्रॉंग फाउंडेशन पे अपना घर बना चुके हैं जिसको हिलाने सकता कोई स्ट्रॉंग फाउंडेशन आपकी जो नीव होगी वो स्ट्रॉंग इतनी स्ट्रॉंग होगी वो हिलने वाले नहीं हो अगर आप चुप-चप बैढ़ें तो वो भी चुप-चप बैठ है जोगी अपने लेवल को आगे लेके जाने के लिए हमें सिर्फ अपनी जरूरत है खुदावन ने हमें ताकत दिये ग्रेस दिये उसने हमें ऐसे सिस्टम में ऐसे स्ट्रॉक्चर में आल्रेडी बैए ग्रेस बिठा दिये है कि हम आगे बढ़ सकते हैं हालेलुया अगर आप उपर देखते जाएंगे कि खुदा कुछ करें तो खुदा नीचे देखेगा आपकी तरफ की आप कुछ करें विश्वास में परक के साथ निकलना strongly, बोना strongly आप मजबूत Christian हैं फिर आपकी नीव को हिलाया नहीं जा सकता फिर आपकी लाइफ के पुजल सॉल्व होने वाले हैं आमिन छोटा है मैंने कहा आपकी लाइफ के पुजल सॉल्व होने वाले है